तो मोस्ट welcome मेरे नई वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं 69 Filmfare Awards को लेकर। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि अवार्ड्स फंक्शन हो चुका है, लेकिन जब से भाई अवार्ड फंक्शन हुआ है उसके बाद से बहुत सारी कंट्रोवर्सी भाई यहाँ पर पैदा हो गई है और लोग भिन्न भिन्न प्रकार की बातें कर रहे हैं। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये जो अवार्ड्स दिए जाते हैं सारे बिकाऊ अवार्ड्स होते हैं और भाई जो टैलेंटेड बंदा होता है, जो ये स्टैंड करता है कि उनको अवार्ड मिलने चाहिए, भाई उनको अवार्ड नहीं मिलते हैं। ऐसी बातें पहले भी कही जाती थी, लेकिन इस बार के जो 69 Filmfare Awards हैं भाई, इनको लेकर सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी पैदा हो गई, क्योंकि आपको पता है कि एक बंदा जो डिजर्व करता है, जो दो हज़ार तेईस के अंदर इतनी बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्में लेके आता है और इतना भयंकर कलेक्शन करता है और बॉलीवुड को बचाता है, भाई उस बंदे को अवार्ड्स नहीं दिए गए तो कंट्रोवर्सी तो पैदा होगी। आप सभी जानते हैं कि इन अवार्ड्स के अंदर जहाँ पर सबसे प्रबल दावेदार माना जा रहा था Shahrukh Khan को, कि भाई Shahrukh Khan को तो अवार्ड डेफिनेट मिलेगा, क्योंकि 2023 जब बॉलीवुड डूब रहा था तब वो फिल्में लेके आते हैं और सारी फिल्में ब्लॉकबस्टर साबित होती हैं, लेकिन बाद अवार्ड और किसी स्टार को दे जाते हैं। तो दोस्तों कंट्रोवर्सी होगी। अगर वो बंदा डिजर्व नहीं करता तो भाई कंट्रोवर्सी नहीं होती, बट बंदा डिजर्व करता है लेकिन आप अवार्ड नहीं दे रहे हो तो बिल्कुल आवाज़ उठाई जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि Shahrukh Khan को उनकी फिल्म जो थी बेस्ट फिल्म के लिए भी उनकी फिल्म को नॉमिनेशन किया गया था। जी हाँ दोस्तों, Jawan को बेस्ट फिल्म, लेकिन भाई Jawan को बेस्ट फिल्म का अवार्ड न मिलना सरप्राइज है। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि बहुत ही शानदार फिल्म थी, एक सोशल मैसेज देने वाली फिल्म थी, सामाजिक जो चीज़ें थी, सोशल इविल्स थी, पॉलिटिकल इविल्स थी, समाज की जो कुरीतियाँ थी उन पर वार करती थी और समाज में जो करप्शन था उसके खिलाफ आवाज़ उठाने वाली भाई ये फिल्म थी। लेकिन बड़े सरप्राइज़ की बात है कि उनकी फिल्म को कोई अवार्ड्स यहाँ पर नहीं दिया जाता है। बहुत ही सरप्राइज़ है। सबसे बेस्ट फिल्म तो भाई Jawan ही थी, ये आप कंफर्म कर सकते हैं। और फिल्म ने भाई कलेक्शन कितना कर रखा है, 1150 करोड़। अब अंधे हो तुम्हें दिखाई नहीं देता, जिस फिल्म ने 1150 करोड़ का कलेक्शन कर रखा है तुम्हें वो भी दिखाई नहीं दे रही। फिल्म का म्यूजिक शानदार, फिल्म की स्टोरी शानदार, फिल्म के सॉन्ग शानदार, सब कुछ तो शानदार है भाई, वीएफएक्स शानदार, बीजीएम शानदार। फिर उन लोगों आपके अंधे हो चुके हो, कान के बहरे हो चुके हो जो तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा। इतनी ब्लॉकबस्टर फिल्म, जी हाँ दोस्तों, वो आपको दिखाई नहीं दे रही है। Pathan जो बॉलीवुड डूब रहा था उसमें Pathan लेके आए। Pathan की स्टोरी में क्या था, ज़बरदस्त एक्शन, ज़बरदस्त सॉन्ग, सब कुछ एवरीथिंग था, लेकिन भाई Pathan को भी कोई अवार्ड नहीं दिया गया। बड़ा सरप्राइज कर रहा हूँ इस प्रकार के अवार्ड्स को लेकर। Dunki जो कि एक सोशल फिल्म थी, जी हाँ दोस्तों, और एक ऐसी फिल्म जो ऑस्कर के लिए भी जा सकती है, ऑस्कर भी जीतने का मादा रखती है, सोशल प्रॉब्लम्स को दिखाया जाता है और वो ऐसी प्रॉब्लम थी जो एक देश के ना होकर सभी देशों की भाई प्रॉब्लम थी, उसको दिखाया जाता है। उतनी सारी फिल्में, तीन तीन फिल्में एक बंदा दे रहा है, एक साल में दे रहा है भाई, और एक से बढ़कर एक दे रहा है, 2600 करोड़ का कलेक्शन कर रहा है, लेकिन उस बंदे को भाई आप अवार्ड नहीं दे रहे हो तो क्रिटिसाइज तो झेलना ही पड़ेगा। बाकी ऑडियंस इसके बाद सोशल मीडिया पर तमाम जो बॉलीवुड के कलाकार हैं, चाहे वो Sunny Deol हो, Bobby Deol हो, अक्षय कुमार हो, बहुत सारे लोग इस चीज़ को लेकर प्रश्न उठा रहे हैं कि जो अवार्ड फंक्शन से बिकाऊ है और इनके अंदर गलत जो प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है उसको लेकर Shahrukh Khan का रिएक्शन भी आ गया है। Shahrukh Khan ने कहा है कि भाई उनके लिए अवार्ड्स कोई महत्व नहीं रखते हैं, बेसिकली वो बहुत सारे अवार्ड पहले ही जीत चुके हैं, कोई आवाज़ अवार्ड महत्व नहीं रखते हैं। असली अवार्ड उन्होंने कहा है कि वो जो लोगों के दिल में रहते हैं, जो प्यार मिलता है ऑडियंस का, अपने अपने चाहने वाल चाहने वालों का भाई जो अवार्ड्स मिलता है वो उनके लिए अहमियत रखता है। ये अवार्ड्स की उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है। खासकर सोशल मीडिया पर भाई इस चीज़ को लेकर 69 Filmfare Filmfare Awards को लेकर बाइकआउट की मांग उठाई जा रही है कि इनका भाई बाइकआउट होना चाहिए और रियल में जो टैलेंटेड बंदा होता है, जिसका काम होता है, उसको अवार्ड नहीं दिए जाते हैं। बाकी आप क्या सोचते हैं कि यहाँ पर बेसिकली 12th fail को अवार्ड दिया गया हो? 12th fail अच्छा सब्जेक्ट था, लेकिन भाई वो Jawan जितनी बड़ी फिल्म नहीं थी। बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी रणबीर कपूर को दिया गया एनिमल के लिए। एनिमल के अंदर क्या दिखाया गया? सिर्फ नंगापन दिखाया गया, मारकाट दिखाई गई है। और बेसिकली अगर हम तुलना करें एनिमल और Jawan की, तो यार Jawan एक, एक ऐतिहासिक फिल्म है, उसके सामने तो बिल्कुल नहीं है। और ऐसी स्थिति में आपने बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी ऐसे किसी को दे दिया, बेस्ट फिल्म का अवार्ड भी किसी को दे दिया, तो भाई कंट्रोवर्सी तो पैदा होगी। लेकिन मैं कंफर्म कर देना चाहता हूँ, Shahrukh Khan लोगों के दिल में रहते हैं दोस्तों, उन्हें अवार्ड्स वगैरह कोई नहीं चाहिए। शाहरुख भाई के लिए एक अलमीरा भरी अवार्ड्स की, और असली अवार्ड तो पब्लिक का होता है जो शाहरुख भाई के साथ है। भाई आप क्या सोचते हैं इस अवार्ड्स की नाइंसाफ़ी पर? और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा वायरल करें और हमें तो इन, इन जितने भी ये अवार्ड्स फंक्शन होते हैं उन्हें बाइकाट करना चाहिए, क्योंकि ये अवार्ड्स फंक्शन बेसिकली चेहरा देख के चेहरा देख के दिए जाते हैं, टैलेंट देख कर नहीं दिए जाते हैं। बाकी आप क्या सोचते हैं, अपनी राय जल्दी कमेंट बॉक्स में लिखिए।